नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक कुमार और आप देख रहे हैं स्टडी विद संतोष। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Haryana police practice set number 38। इससे पहले हम 37 Practice Set कर चुके हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाइए जाके चेकआउट कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल studywithsantosh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड कलर का बटन है उसे सब्सक्राइब उसके ऊपर लिखा हुआ है वो दबाइए और सब्सक्राइब कीजिए। जो ही आप सब्सक्राइब करेंगे पास में एक बेल आइकन दिखाई देगा आपको, घंटी का निशान, उसको प्रेस करें। तो जो ही आप प्रेस करेंगे उसके बाद जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। निम्न में से कौन कुरुक्षेत्र की एक तहसील नहीं है? ये बात ध्यान से पढ़ें कि कोई चीज़ है या नहीं है, क्या पूछा है। तो इसका सही आंसर होगा बराड़ा, क्योंकि पेहुआ, थानेसर और शाहबाद तीनों ही कुरुक्षेत्र जिले की तहसीलें हैं। अगर ध्यान से पढ़ेंगे तो कोई क्वेश्चन गलत नहीं होगा, अगर ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो दो तीन क्वेश्चन ऐसे ही गलत हो जाएंगे। राज्य का कौन सा जिला संपूर्ण देश में अपने सूचना और प्रौद्योगिकी के लिए प्रसिद्ध है? बताइए भाई। मेवात है या पंचकुला है, यमुनानगर है या गुरुग्राम है? गुरुग्राम इसका सही आंसर होगा। गुड़गांव में, गुरुग्राम में या गुड़गांव में आप बोल सकते हो। सूचना और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में बहुत विकास हुआ है, यानी कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मामले में गुरुग्राम हमारा इंडिया लेवल पर प्रसिद्ध है। निम्न में से किन जिलों की सीमाएं दो राज्यों से स्पर्श करती हैं? चलिए भाई आंसर कीजिए, बताइए किन दो राज्यों, किन किन दो राज्यों से करती है और कौन कौन से जिले हैं? सिरसा, पंचकुला, यमुनानगर, पानीपत, भिवानी, जींद, कैथल, करनाल, कुरुक्षेत्र या फिर ये सभी। कौन सा होगा आपके अनुसार? जल्दी से कमेंट कीजिए, बताइए कौन सा आंसर होगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सिरसा जो है वो राजस्थान और पंजाब से लगता है, पंचकुला जो है वो हिमाचल और पंजाब से लगता है, यमुनानगर जो है हिमाचल और यूपी से लगता है। तो ये राइट आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, railway carriage and wagon workshop कहाँ स्थित है? यानी कि जो रेलवे की वर्कशॉप है हरियाणा में वो कहाँ पर स्थित है? तो ये हमारे यमुनानगर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, हरियाणा की अनाज व कपास मंडी किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है भाई रोहतक को। और अकेली अगर कपास मंडी पूछे तो हिसार को। और सबसे ज़्यादा कपास कहाँ होती है पूछें तो सिरसा में।
ठीक है भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। फतेहाबाद का प्रमुख रेलवे स्टेशन कौन सा? तो फतेहाबाद का जो रेलवे स्टेशन है प्रमुख वो है जाखल। कौन सा है भाई? जाखल। चौधरी देवीलाल विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? यानी कि C D L U, Chaudhary Devilal university कहाँ पर स्थित है? चौधरी देवीलाल का संबंध कहाँ से है? तो ये चौटाला परिवार से संबंध रखते थे और चौटाला जो गांव है वो सिरसा में है। तो इससे आप अनुमान लगा सकते हो कि जो चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी है वो सिरसा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, पंचकुला का प्रमुख हवाई अड्डा कौन सा है? तो पंचकुला में जो प्रमुख हवाई अड्डा है वो है पिंजौर में। कहाँ पर स्थित है? पिंजौर में। यमुनानगर जिले की सीमाएं किन दो राज्यों से मिलती हैं? तो हमने पिछले क्वेश्चन में भी ये पढ़ा था कि उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश के साथ यमुनानगर जिले की सीमाएं लगती हैं। तो राइट आंसर होगा इसका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? सैंधव स्थल भगवानपुर हरियाणा के किस जिले में है? तो जो भगवानपुर हमारा कुरुक्षेत्र जिले के अंतर्गत आता है। ठीक है, बल्लभगढ़ जो है, बल्लभगढ़ जो है हमारा कहाँ पर है? फरीदाबाद में। जींद जींद में। और नारनौल हमारा कहाँ है? महेंद्रगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से किस ग्रंथ में हरियाणा को, हरियाणा का उल्लेख है? किस ग्रंथ में हरियाणा का उल्लेख है? तो भद्रबाहुचरित एवं कथाकोश, दिव्य अवदान एवं मंझी मनिकाय, हर्षचरित एवं राजतरंगिणी। तो इसका सही आंसर होगा उपरोक्त सभी। इन सभी ग्रंथों में हरियाणा का उल्लेख है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से हरियाणा के किस गणराज्य का उल्लेख महाभारत के द्रोण पर्व में मिलता है? किस पर्व में मिलता है? द्रोण पर्व में। बताइए भाई। तो ये मिलता है योद्धा गणराज्य का। जो महाभारत का द्रोण पर्व है उसमें योद्धा गणराज्य का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से कौन सा हरियाणा का ज्ञात प्रथम प्रादेशिक नाम है? तो सबसे पहला जो हरियाणा का नाम ज्ञात हुआ था वो ब्रह्मावर्त हुआ था भाई। कौन सा हुआ था? ब्रह्मावर्त। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, कौन सा प्राचीन स्थल फतेहाबाद जिले में है?
तो कौन सा है भाई? बनावली। बनावली एक प्राचीन हड़प्पाकालीन स्थल है जो कि फतेहाबाद ज़िले में स्थित है। और राखीगढ़ी हमारा हिसार में, अग्रोहा भी हिसार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा का प्राचीन स्थल मित्ताथल किस ज़िले में स्थित है? मित्ताथल जो है वो भिवानी के अंदर स्थित है। कहाँ पर स्थित है? भिवानी के अंदर। ये भी एक प्राचीन स्थल है जिससे हमारी प्राचीन सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। हरियाणा के किस स्थान से कुषाणकालीन सोने व चांदी के सिक्के प्राप्त हुए हैं? कुषाणकालीन सोने और चांदी के जो सिक्के मिले हैं वो मित्ताथल से मिले हैं भाई। कहाँ से मिले हैं? मित्ताथल से। मित्ताथल कहाँ है हमारा? भिवानी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के हिसार जिले के अग्रोहा एवं बरवाड़ा से प्राप्त सिक्कों से हरियाणा के किस गणराज्य के संबंध में जानकारी मिलती है? बताइए भाई। ये मिलती है अगर गणराज्य के बारे में। अग्रोहा और जो बरवाड़ा से हमें सिक्के प्राप्त हुए हैं उससे पता चलता है कि यहाँ पर अगर गणराज्य था। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से किसका या फिर किनका बौद्ध ग्रंथ दिव्यावदान में उल्लेख है? तो दिव्यावदान जो बौद्ध ग्रंथ है एक, उसमें रोहतक और अग्रोहा दोनों का उल्लेख मिलता है। दिव्यावदान में किसका उल्लेख मिलता है? अग्रोहा और रोहतक दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। कहाँ से प्राप्त सिक्कों से पता चलता है कि प्राचीन काल में हिसार क्षेत्र में अगर गणराज्य था? तो बरवाड़ा और अग्रोहा से प्राप्त प्राचीन सिक्कों से पता चलता है कि हिसार क्षेत्र में अगर गणराज्य था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। किस ग्रंथ में हरियाणा में बहुधान्य कहा गया है? मतलब हरियाणा को किस ग्रंथ में हरियाणा को बहुधान्य कहा गया है? तो महाभारत में हरियाणा को बहुधान्य कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या होगा? कुणिंद गणराज्य ने किसके साथ मिलकर कुषाणों को पराजित किया? किसके साथ मिलकर किया था? योद्धाओं के साथ मिलकर कुषाणों को पराजित किया था, क्योंकि कुषाण शक्तिशाली थे इसलिए कुणिंद योद्धों के साथ शामिल हो गए। हरियाणा से प्राप्त अभिलेखों में बारहखड़ी की लिखाई का सर्वाधिक प्राचीन अभिलेख है। तो बारहखड़ी की जो लिखाई का जो अभिलेख है वो धुन से प्राप्त हुआ था भाई। धुन से प्राप्त अभिलेख से बारहखड़ी की लिखाई का साक्ष्य मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, कुरु के बाद किस सोलहवें शासक ने धीवर कन्या से विवाह किया? पहले तो कुरु ने किया था, उसके बाद किस सोलहवें शासक ने धीवर कन्या से विवाह किया? तो वो थे शांतनु। किससे विवाह किया था? धीवर कन्या से। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? निम्न में से किस स्थान से समुद्रगुप्त के सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो समुद्रगुप्त के जो सिक्के मिले हैं वो भिवानी के मित्ताथल से मिले हैं भाई। कहाँ से मिले हैं? मित्ताथल से। कर्ण के किले के अवशेष किस स्थान से प्राप्त हुए हैं? बताइए भाई। कर्ण के किले के जो अवशेष हैं वो थानेसर से प्राप्त हुए हैं। कर्ण कौन थे? वैसे तो कर्ण एक पांडु पुत्र थे, लेकिन इनको सुत पुत्र और सूर्य पुत्र भी कहा जाता है। ये दुर्योधन के दोस्त थे और युधिष्ठिर के बड़े भाई थे, लेकिन कुंती ने उनको बताया नहीं था कि वो पांडु पुत्र हैं। कुंती पांडवों की माता थी। तोमर शासकों के समय हरियाणा क्षेत्र की राजधानी कहाँ विद्यमान थी? कहाँ थी भाई? तोमर शासकों के समय हरियाणा की जो राजधानी थी वो थी ढिलिक। क्या थी? ढिलिक, जो कि वर्तमान दिल्ली के आसपास का क्षेत्र है। महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध किस प्रदेश में किस के शासनकाल में लड़ा गया? तो महाभारत का जो युद्ध था वो कुरुक्षेत्र के स्थान पर लड़ा गया था। कुरुक्षेत्र पवित्र स्थान था और जो गीता का उपदेश दिया है इसलिए उसको पवित्र स्थान माना जाता है, लेकिन युद्ध भी हुआ था और कौरवों और पांडवों के बीच में ये युद्ध हुआ था कुरुक्षेत्र के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। महाभारत में नकुल द्वारा जीते गए किन क्षेत्रों का उल्लेख है? तो महाभारत में नकुल के द्वारा कौन कौन से क्षेत्र जीते गए थे? रोहतक और सिरसा। कौन कौन से? रोहतक और सिरसा। योद्धेगण का काल सामान्य माना जाता है। सामान्यतः कौन सा काल माना जाता है? मौर्यकालीन जो काल था वो योद्धेगण का था भाई। तो अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल studywithsantosh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको अच्छा लग रहा है तो। हम इस प्रकार से ढाई हज़ार से लेकर तीन हज़ार क्वेश्चन आपको करवाएंगे, ठीक है। और उससे बाहर आपको हरियाणा जीके में कोई क्वेश्चन देखने को नहीं मिलेगा, तो इन क्लासों को आप अच्छे से कीजिए। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के किस स्थान से नवपाषाण युगीन कृषक बस्तियों के प्रमाण मिले हैं? तो ये मिले हैं सीसवाल से। ये तय नहीं आएगा भाई, सीसवाल आएगा, लय आएगा ये, सीसवाल। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। युद्ध काल में हरियाणा प्रदेश को निम्न में से किस नाम की संज्ञा दी गई? ये दी गई थी बहुधान्यक प्रदेश। और इसका जो उल्लेख है वो महाभारत के अंदर मिलता है हमें। महाभारत में हरियाणा को बहुधान्य कहा गया है। और ये कौन सा समय था? युद्ध काल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। मनुस्मृति में किन दो नदियों के मध्य स्थित क्षेत्र की ब्रह्मावर्त कहा गया है? तो सबसे पहले जो हमारा हरियाणा का जो नाम दिया गया था वो ब्रह्मावर्त दिया गया था। मनुस्मृति में इसका उल्लेख मिलता है। और जो ब्रह्मावर्त क्षेत्र था वो सरस्वती और दृषद्वती नदियों के बीच का क्षेत्र हुआ करता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। प्रसिद्ध चीनी यात्री हवेनसोंग ने अपनी पुस्तक में हरियाणा के किस नगर के वैभव और समृद्धि का वर्णन किया है? थानेसर का किया है भाई। थानेसर हमारा कुरुक्षेत्र के अंदर आता है और थानेसर के बारे में हवेनसोंग ने अपनी पुस्तक में वर्णन किया है। निम्न में से किस ग्रंथ में रोहतक का उल्लेख मिलता है? तो रोहतक का जो उल्लेख मिलता है वो किस पुस्तक में मिलता है भाई? नकुल दिग्विजय में। किस में मिलता है? नकुल दिग्विजय में। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। भगवान श्री कृष्ण द्वारा विश्व प्रसिद्ध गीता का उपदेश हरियाणा में किस स्थान पर दिया गया? तो ये कुरुक्षेत्र के ज्योतिसर में दिया था भाई। कहाँ दिया था? ज्योतिसर में। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरियाणा क्षेत्र के किस काल की सभ्यता को सीसवाल सभ्यता कहा जाता है? तो ये नवपाषाण काल की जो सभ्यता थी उसे सीसवाल सभ्यता कहा गया। कौन कौन से काल थे? पूरा पाषाण काल, पाषाण काल और नवपाषाण काल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से हरियाणा के किस स्थान से प्राक विकसित व उत्तर सिंधु कालों के अवशेष स्तर प्राप्त हुए हैं? बताइए भाई। हरियाणा में निम्न में से किस स्थान से प्राक विकसित व उत्तर सिंधु कालों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? सही आंसर कीजिए। निम्न में से हरियाणा के किस स्थान से प्राक विकसित व उत्तर सिंधु कालों के अवशेष प्राप्त हुए हैं? कहाँ प्राप्त हुए भाई? भगवानपुर से। कहाँ से? भगवानपुर से। आपने क्या आंसर किया कमेंट करके बताएं। तोमर शासनकाल की जानकारी किस ग्रंथ में प्राप्त होती है?
तोमर शासनकाल के बारे में जो जानकारी मिलती है वो कहाँ से मिलती है हमें बताइए भाई। तो इसका सही आंसर होगा यशस्तिक चंपू से। यशस्तिक चंपू एक ग्रंथ है भाई। क्या है? एक ग्रंथ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, किस काव्य के अनुसार कन्नौज शासक यशोवर्मा ने दिग्विजय अभियान चलाया तथा कुरुक्षेत्र का दर्शन कर अयोध्या चला गया? तो बताइए किस काव्य के अनुसार? तो ये जो काव्य था इसका नाम था गौड़ वहो। अच्छे से प्रोनाउंसिएशन याद रखिएगा, गौड़ वहो। ये थोड़ा अटपटा नाम है लेकिन याद रखना पड़ेगा। बादानको ने किसके सामंत बनकर अहिरवाल क्षेत्र पर अधिकार कर स्वतंत्र सत्ता बना ली? प्रतिहारों के ऊपर प्रहार करके अहिरवाल क्षेत्र पर अधिकार कर स्वतंत्र सत्ता बना ली थी भाई बादानको ने। किसने? बादानको ने। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से कौन सा नाम हरियाणा का नहीं है? ब्रह्मर्षि, ब्रह्मा की उत्तरवेदी, ब्रह्मावर्त, ये सभी हरियाणा के नाम हैं। और जो ब्रह्मा शिव जो है वो हरियाणा का नाम कभी नहीं रहा। राज्य में कुषाणकालीन मूर्तियों का मुख्य केंद्र था। कुषाणकालीन सिक्के थे वो मित्ताथल भिवानी से मिले थे, लेकिन मूर्तियाँ जो मिली थी वो रोहतक के खोखरा कोट से मिली थी। इसका राइट आंसर हो जाएगा रोहतक। अगर खोखरा कोट ऑप्शन में होता तो खोखरा कोट इसका राइट आंसर होता। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। बनावली बनास नदी के तट पर अवस्थित है। बनावली की खोज आर एस बिष्ट ने की थी। तो बताना है कि ये दोनों सही है या एक सही है या फिर दूसरा सही है। तो बनावली जो थी वो बनास नदी के तट पर नहीं थी भाई, रंगोई नदी के तट तट पर थी। और जो बनावली की खोज है वो आर एस बिष्ट ने ही की थी 1974 में। ठीक है, कब की थी? 1974 में। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, बौद्ध संप्रदाय के किस ग्रंथ में हरियाणा के तत्कालीन जीव जनजीवन का उल्लेख मिलता है? बताओ भाई। बौद्ध संप्रदाय के किस ग्रंथ में हरियाणा के तत्कालीन जनजीवन का उल्लेख मिलता है? इसका राइट आंसर क्या होगा? दिव्यावदान और मंजिम निकाय, यानी कि इन दोनों में बौद्ध संप्रदाय के ये दोनों ग्रंथ जो है इसमें तत्कालीन हरियाणा के जनजीवन का उल्लेख मिलता है। तो इसका option number D right answer हो जाएगा, ए और बी दोनों। हरियाणा के किस स्थल से इंडो ग्रीक शासकों के तीसरी सदी के सिक्के मिले हैं भाई? इंडो ग्रीक के जो सिक्के मिले हैं वो कहाँ से मिले हैं? रोहतक से मिले। इंडो ग्रीक के सिक्के और कुषाणकालीन मूर्तियाँ रोहतक से मिली हैं, और जबकि कुषाणकालीन सिक्के मिताथल से मिले हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। सरफाबाद को वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? बहादुरगढ़ जो है उसका प्राचीन नाम जो है वो सरफाबाद था, जिसे अब बहादुरगढ़ बोलते हैं, और ये झज्जर जिले के अंतर्गत आता है। फिर वह हमारा कुरुक्षेत्र जिले के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे। दक्षिण पश्चिम हरियाणा में बादानकों के बारे में कहाँ से जानकारी प्राप्त होती है? बताइए भाई, कहाँ से प्राप्त होती है? खालिमपुर शिलालेख, काव्य मीमांसा, विविध तीर्थ स्रोत, तो इन सभी से दक्षिण पश्चिम हरियाणा में बादानकों के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। डी इसका राइट आंसर होगा। किस सदी के आरंभ में हरियाणा पर शक्तिहीन आयुध शासकों का शासन था? आठवीं शताब्दी में हरियाणा पर शक्तिहीन आयुध शासकों का शासन था, यानी कि ज़्यादा शक्तिशाली नहीं थे लेकिन फिर भी उनका शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे, किस पाषाणकालीन स्थल से प्राप्त कुल्हाड़ी से यह अनुमान लगाया जा गया है कि मनुष्य वृक्ष काटने तथा कृषि करने की दिशा में आगे बढ़ने लगे थे? बताओ भाई। दामली, सुकेतली, फिरोजपुर झिरका या फिर कोटला? तो कोटला से प्राप्त कुल्हाड़ी से अनुमान लगाया गया कि मनुष्य वृक्ष काटने और कृषि करने की दिशा में आगे बढ़ने लगे थे। आज की क्लास का जो अंतिम क्वेश्चन रहेगा वो ये रहेगा, हरियाणा के किस स्थल से योद्धे शासकों के सिक्के डालने के सांचे प्राप्त हुए हैं? सिक्के डालने के जो सांचे हैं वो कहाँ से प्राप्त हुए हैं? रोहतक से प्राप्त हुए हैं।
योद्धा शासकों के सिक्के डालने के सांचे, जिसमें सिक्के बनाए जाते थे वो रोहतक से मिले हैं। तो आज की क्लास में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, दोस्तों को बताएं कि हरियाणा पुलिस का एग्ज़ाम जल्द होने वाला है, तो उसके लिए हम Practice Set चला रहे हैं। ये हमारा थर्टी एट्थ क्लास है, इससे पहले थर्टी सेवन क्लास मैं आपको दे चुका हूँ। और ये क्लास कंप्लीट होने के बाद आपके हज़ार प्लस क्वेश्चन हो जाएंगे हरियाणा जीके के, जो मैं ऑब्जेक्टिव करा चुका हूँ। प्लस कम से कम आठ सौ क्वेश्चन इसके साथ साथ मैं आपको बता चुका हूँ। तो दो हज़ार के लगभग हम हरियाणा जीके के क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। तो ये क्लास कंटिन्यू रहेंगी। जल्दी जल्दी अभी पचास पचास की क्लास चल रही है, मैं बहुत जल्द सौ क्वेश्चन की क्लास लेके आऊँगा और हम हरियाणा जीके को कंप्लीट करेंगे। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं, जो याद करने में कठिनाई होती है, उन टॉपिक्स की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।